नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यशवंत कुमार और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हिंदी के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों, हमने इस वीडियो में अति महत्वपूर्ण 25 प्रश्नों का संग्रह किया है और वो भी पूर्ण व्याख्या के साथ। दोस्तों, यह जो प्रश्न पत्र है आपको वीडियो एग्जाम, शिक्षक भर्ती और पुलिस एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हम हर प्रश्न के बाद आपको तीन सेकंड का समय देंगे। इस तीन सेकंड में आप अपने उत्तर का चयन करेंगे और अंत में हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि आपके कुल कितने मार्क्स आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है, झूठ मत बोलो, इस वाक्य में मत कौन सा निपात है? आपको बताना है विस्मयादि बोधक, सीमा बोधक, प्रश्न बोधक, निषेध बोधक। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों, इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि निषेध बोधक। क्योंकि आपको क्या किया जा रहा है, झूठ बोलने से रोका जा रहा है। इस तरह से हम लोगों का जो निषेध बोधक है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए। तो आपको आपको ऑप्शन दिया जा रहा है स्वर्ग, दंड, जाति और यवन। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों, इसका जो राइट ऑप्शन है वो है जाति, यानी कि जाति जो है स्त्रीलिंग शब्द है, यानी कि इसका अपने वाक्यों में प्रयोग किया जाए तो जाति बैर कराती है, यानी कि जाति बैर कराती है, यानी कि वाक्य जो दर्शा रहा है कि जाति जो है स्त्रीलिंग शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। आपके सामने ऑप्शन है गहरा, निकृष्ट, तीखा और अटारी। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों, जो आपका ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि निकृष्ट जो है वो तत्सम शब्द है, बाकी का सब तद्भव शब्द है। अगला प्रश्न है, उन्मेख किस प्रकार का शब्द है? आपको बताना है विदेशज, देशज, तद्भव और तत्सम। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों, जो इसका राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उन्मेख जो है आपका तद्भव शब्द है। यानी कि उन्मेख यदि तद्भव शब्द है, इसका तत्सम शब्द क्या होगा? तो उन्मेख का जो तत्सम होगा वो उन्मेष होगा। अतः इस तरह से हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द में उप उपसर्ग नहीं है? तो आपको बताना है किसमें उप उपसर्ग नहीं है, तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों उपासना में उप उपसर्ग है ही है, उपवन में भी उप उपसर्ग है, उपदेश में भी उप उपसर्ग है, और बचा आपका उत्थान, यानी कि उत्थान में जो है उपसर्ग जो है उत नहीं, उप नहीं है, बल्कि उत है, उत, उत उपसर्ग है। इस तरह से हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्प का पर्यायवाची नहीं है? आपको बताना है उरग, फणी, हिरण्य और उसके बाद से पन्न। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों जो इसका राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हिरण्य जो है इसका राइट ऑप्शन है। यानी कि आपको बताया जाए कि यह जो है हिरण्य, हिरण्य का मतलब होता है सोना, यानी कि सोने का प्रवाची शब्द है। और बाकी का उरग, फणी और पन्नग ये सभी जो है सर्प के प्रवाची शब्द हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? आपको बताना है विशेषण शब्द नहीं है। आश्रित, अपराधी, आग्नेय और अर्थ। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसमें जो अर्थ है, अर्थ है वो विशेषण नहीं है, यानी कि अर्थ जो है एक तरह से विशेष्य है और बाकी के सभी विशेषण हैं। अगला प्रश्न है, वाचस्पति किस समास का समस्त पद है? तो आपको बताना है नय तत्पुरुष, अलुक तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष और बहुव्रीहि। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अलुक तत्पुरुष। अगला प्रश्न है, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो आपके सामने ऑप्शन है छेकानुप्रास, लटानुप्रास, उसके बाद वृत्त्यनुप्रास और वक्रोक्ति। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लटानुप्रास। दोस्तों एक बात और भी बताना चाहेंगे इसमें कि जो लटानुप्रास है कि एक ही शब्द मनुष्य वही जो मनुष्य के लिए मरे, तो इसमें क्या है, मनुष्य वही जो मनुष्य के लिए मरे। मनुष्य दो बार आ रहा है और दोनों का भाव अलग-अलग हो रहा है, यानी कि इस तरह से यहाँ पे लटानुप्रास है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा इच्छावाचक वाक्य है? आपको बताना है, मैंने खाना खाया, तुम्हारा नाम क्या है, मैंने कहा होगा, तुम अपने कार्यों में सफल रहो। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तुम अपने कार्यों में सफल रहो, एक इच्छा वाक इच्छावाचक वाक्य है, यानी कि कहीं ना कहीं इसमें इच्छा व्यक्त की जा रही है। अगला प्रश्न है, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। हम तो अवश्य जाएंगे, थोड़ी देर बाद वे वापस लौट आए, कृपया आप ही यह बताएं, यह कहना आपकी गलती है। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इसमें अशुद्ध वाक्य कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। यानी कि दोस्तों इसमें गलती क्या है, तो थोड़ी देर बाद वे लौट आए या वापस आ गए, यानी कि लौट आए जब होगा तो वापस आए नहीं होगा, वापस आए जब होगा तो लौट आए नहीं होगा। तो इसमें से यदि एक वापस को हम हटा देते हैं तो अब पढ़िए, पढ़ा जाए इसको, थोड़ी देर बाद वे वापस, थोड़ी देर बाद वे लौट आए, यानी कि इस तरह से ये करेक्ट सेंटेंस होगा। अगला प्रश्न है, कुंभिल किसका प्रवाची शब्द है? आपको साम, आपको बताना है, चोर का, राजा का, इंद्र का और कुबेर का। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों जो कुंभिल है वो चोर का प्रवाची शब्द है, यानी कि कुंभिल जो है चोर का प्रवाची शब्द है। चोर का प्रवाची शब्द और क्या-क्या हो सकते हैं? तस्कर हो सकता है, दस्यु हो सकता है, मूसक हो सकता है और खनक हो सकता है। इस तरह से कुंभिल जो है आपका चोर का प्रवाची है और ऑप्शन नंबर ए जो है हम लोगों का बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर का अनेकार्थ शब्द है, नहीं है? तो आपको बताना है अक्षर का अर्थ कौन सा नहीं है। तो आपके सामने ऑप्शन है ब्रह्मा, धर्म, मोक्ष और आकाश। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आकाश का अर्थ जो है, यानी अक्षर का अर्थ आकाश नहीं है, जबकि अक्षर का अर्थ ब्रह्मा भी होता है, अक्षर का अर्थ धर्म भी होता है और अक्षर का मतलब मोक्ष भी होता है और आकाश नहीं होता है। इस तरह से हमारा डी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है।
अगला प्रश्न है आपके सामने, निर्देश आपको उनतालीस से इकतालीस तक गद्यांश को पढ़ना है और पढ़ के उत्तर देना है आपको। तो दोस्तों मैं गद्यांश को पढ़ता हूँ। इस संसार में धन ही सब कुछ नहीं है, धन की पूजा तो बहुत कम जगहों में होती देखी गई है। संसार का इतिहास उठाकर देखिए और उदाहरण ढूंढ ढूंढ कर सामने रखिए तो आपको विदित हो जाएगा कि जाएगा कि जिसकी हम उपासना करते हैं उसके लिए हम आंखें बिछाएं तक बिछाने तक को तैयार रहते हैं, जिसकी स्मृति तरोताजा रखने के लिए हम अनेक तरह के स्मारक चिन्ह बना बनाकर खड़े करते हैं। उन्होंने रुपया कमाने में अपना समय नहीं बिताया, बल्कि उन्होंने कुछ ऐसा काम किया किए थे जिनकी महत्ता हम रुपयों से अधिक समझते हैं। जिन लोगों के जीवन का उद्देश्य केवल रुपया बटोरना है, उनकी प्रतिष्ठा कम हुई है। अधिकांश अवस्थाओं में उन्होंने उन्हें किसी ने पूछा तक नहीं है। उन्हें उन्होंने जन्म लिया, रुपया कमाया और परलोक की यात्रा की। किसी ने जाना तक नहीं कि वे कौन थे और कहाँ गए। मानव समाज स्वार्थी अवश्य है, पर वह स्वार्थ की उपासना करना नहीं जानता। अंत में वे ही पूजा पूजे जाते हैं जिन्हें अपने जीवन को अर्पित करते समय सच्चे मनुष्यत्व का परिचय दिया है। तो दोस्तों आपको अब उत्तर देना है इसमें से। तो बताइए आप लोग, गद्यांश का उचित शीर्षक होगा। तो दोस्तों इस गद्यांश का उचित शीर्षक देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि धन और मनुष्यता। धन और मनुष्यता जो होगा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, यानी कि इस गद्यांश का सबसे उचित शीर्षक यही हो सकता है। अगला प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार संसार में किस तरह के मनुष्य की पूजा होती है? तो आपको बताना है, जो धनार्जन एवं त्याग दोनों करता है, जो पैसे को कल्याणकारी कार्यों में लगाता है, जो मानवता की सेवा में लगा रहा, लगा रहता है, जो सच्चे मनुष्यत्व की के लिए कार्य करता है। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, कि जो सच्चे मनुष्यत्व के लिए कार्य करता है वह क्या है, एक तरह से उसी की पूजा की जाती है।
अगला प्रश्न है, धन की पूजा से क्या अभिप्राय है? धन से ज्यादा मानवता प्रबल है, धन कमाने वाला अधिक नाम नहीं कर पाता, धन की पूजा व्यक्ति को स्वार्थी बनाता है, धन कमाने की अपेक्षा सच्चा मनुष्य होना ज्यादा अच्छा है। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि धन कमाने वाला अधिक नाम नहीं कर पाता। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सफल का विलोम नहीं हो सकता? तो आपको बताना है सफल का विलोम क्या नहीं है इसमें। तो असफल जो है सफल का विलोम है, विफल जो है वो भी सफल का विलोम है, उसके बाद निष्फल जो है वो भी सफल का विलोम है, और आपके सामने जो ऑप्शन बचता है वो कुफल, यानी कि कुफल जो है सफल का विलोम नहीं हो सकता। अगला प्रश्न है, ठेठ हिंदी का ठाठ किसकी रचना है? आपके सामने ऑप्शन है अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, किशोरीदास वाजपेयी, उसके बाद चंद्रधर शर्मा गुलेरी, ज्योतिरीश्वर ठाकुर। तो बताइए आप लोग। दोस्तों जो ठेठ हिंदी का ठाठ नामक पुस्तक है इसके जो रचनाकार हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, ये जो है इसका राइट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, जिसके हृदय में ममता नहीं है वाक्यांश के लिए एक शब्द है। आपको बताना है ममताहीन, निर्मम, ममता रहित और निर्मय। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि निर्मम। निर्मम जो है इसका राइट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे किसमें मुहावरा एवं उनके अर्थ का सुमेलन नहीं है, सही नहीं है? तो आपको बताना है ईंट से ईंट बजाना, युद्धात्मक विनाश लाना, अक्ल पर पत्थर पड़ना, बुद्धि भ्रष्ट होना, कलेजा ठंडा होना, बाधा दूर होना, गांठ बांध लेना, खूब याद रखना। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कलेजा ठंडा होना का अर्थ जो है बाधा दूर होना नहीं है।
अगला प्रश्न है, विभत्स रस का अस्थायी भाव क्या है? तो आपको बताना है भय, उत्साह, जुगुप्सा और विस्मय। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है यह, विभत्स रस का आपको अस्थायी भाव बताना है। तो विभत्स रस का अस्थायी भाव जो होता है जुगुप्सा या घृणा। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, दिए गए वाक्यों में से पहले एवं अंतिम भाग को क्रमशः एक और छह संख्या दी गई है। इनके बीच आने वाले चार अंशों को चार भागों में बांटकर य र ल व की संज्ञा दी गई है। यह चारों उचित क्रम में नहीं है, उन्हें उचित क्रम में चुनिए, इनमें से सही वाक्य का निर्णय करिए। तो आपको इन चारों को सही क्रम में सजा देना है। छोटे आपको सजाना है छोटे छोटे कार्यों व, तो दोस्तों मैं इसका राइट ऑप्शन बताता हूं आपको। छोटे छोटे कार्यों व उनके छोटे छोटे रहस्य दिला सकते, अगला ऑप्शन है दिला सकते हैं आपकी, आपको उत्कृष्ट सफलता, लोकप्रियता को सर्वोच्चता। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि योर अलावा, यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा योर अलावा। दोस्तों आप वीडियो को रोक करके इस आंसर को एक बार सही से मिला लेंगे। इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? तो बताइए आप लोग। यति, गति, गण और तुक। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यति। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है यति, यानी कि जब भी हम छंद पढ़ेंगे तो उसमें क्या होगा कि जहां भी विराम चिन्ह आएगा वहां पे यति कहता है, कहते हैं हम उसको। अगला प्रश्न है, कबीर दास जी की भाषा कौन सी थी? तो आपको बताना है कन्नौजी, सधुकड़ी, ब्रज और खड़ी बोली। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है सधुकड़ी, यानी कि कबीरदास जी की जो भाषा थी वो सधुकड़ी थी। अच्छा, एक बात और भी बत, और, और भी बताना चाहेंगे आपको कि कबीरदास जी की रचनाओं में अनेक भाषा के शब्द मिलते हैं, यथा अरबी, फारसी, पंजाबी, बुंदेलखंडी, खड़ी बोली। इसीलिए इनकी भाषा को पंचमेल खिचड़ी या सधुकड़ी भी कहा जाता है। तो इस तरह से हमारा राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, अधिसूचना का अंग्रेजी अनुवाद है।
अधिसूचना या सूचना को हम लोग अंग्रेजी में क्या कहते हैं? स्टेटमेंट, इंडो इंडोर स्टेटमेंट, उसके बाद नोटिफिकेशन, इनक्लोज्ड। तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अधिसूचना को हम लोग नोटिफिकेशंस कहते हैं। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा अति महत्वपूर्ण 25 प्रश्न। दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे Like करें और हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि आपके कितने मार्क आए और किस तरह से यह वीडियो आपको हेल्पफुल है। हमारे इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe कर लें। धन्यवाद।